EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस भाग में हम लोग उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन श्रृंखला को देखेंगे और यह सभी क्वेश्चंस एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए इस इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला को हम लोग प्रारंभ करते हैं। इस इस श्रृंखला का फर्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में राजकीय जैन संग्रहालय कहाँ स्थित है? Option A Mathura, option B Lucknow, option C Ballia and option D Ghazipur. इसका सही आंसर होगा मथुरा में। उत्तर प्रदेश राज्य में राजकीय जैन संग्रहालय कहाँ स्थित है? मथुरा में। अगला प्रश्न है, देवा शरीफ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? Option A Barabanki, option B Sitapur, option C Pilibhit and option D Maharajganj. इसका सही आंसर होगा ए बाराबंकी में। और देवा शरीफ इसलिए प्रसिद्ध है कि देवा नामक स्थान पर, यानी इसी स्थान पर जो बाराबंकी उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जनपद में स्थित है, यहाँ पर हाजी वारिस अली शाह की मज़ार है, जहाँ पर सभी धर्मों के लोग जियारत करने जाते हैं। ओके, इसलिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, वाराणसी जनपद में स्थित काशी विश्वनाथ मंदिर किस स्थापत्य कला में निर्मित है? ऑप्शन ए नागर शैली, ऑप्शन बी द्रविड़ शैली, ऑप्शन सी वेसर शैली एंड ऑप्शन डी कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए नागर शैली में निर्मित है। अगला प्रश्न है, संत कबीर ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर शरीर त्याग किया था? Option A Maghar, option B Kashi, option C Rajapur and option D Gahmar. इसका सही आंसर होगा ए मगहर में। और मगहर गोरखपुर के पास पड़ता है। अब जो है एक नया डिस्ट्रिक्ट जनपद बना दिया गया है उत्तर प्रदेश का, और कबीरदास के ही नाम पर संत कबीर नगर। ओके, और मगहर अब इस संत कबीर नगर जिले में स्थित है, पड़ता है। और कबीरदास का जन्म वाराणसी यानी जिसे काशी कहा जाता है, काशी में हुआ था, लेकिन अपने जीवन के अंतिम समय में काशी छोड़कर यह मगहर चले गए और उसी स्थान पर मोक्ष की प्राप्ति किए। ओके, यानी मगहर नामक स्थान पर ही शरीर का त्याग किया था। अगला प्रश्न है, अयोध्या शोध संस्थान की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे एंड ऑप्शन डी उन्नीस सौ अट्ठासी। इसका सही आंसर होगा ए उन्नीस सौ छियासी।
अगला प्रश्न है, मंदिर निर्माण की कला का विकास किस काल में हुआ? ऑप्शन ए मौर्य काल, ऑप्शन बी कुषाण काल, ऑप्शन सी गुप्त काल, ऑप्शन डी गुप्तोत्तर काल। इसका सही आंसर होगा सी गुप्त काल में। मंदिर निर्माण की कला का विकास गुप्त काल में हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? Option A Lucknow, option B Agra, option C Bahraich, option D Ballia. इसका सही आंसर होगा ए लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? तो लखनऊ जनपद यानी जिले में स्थित है। और यहाँ पर यह भी इम्पॉर्टेंट है कि इमामबाड़ा की स्थापना यानी इमाम इमामबाड़े का निर्माण किसके समय में हुआ या किसने करवाया? तो अवध के नवाब आसफ उद्दौला ने इमाम इमामबाड़े का निर्माण करवाया था। ओके, अगला प्रश्न है, कुंभ मेला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में आयोजित होता है? Option A Prayagraj, option B Varanasi, option C Agra and option D Gorakhpur. इसका सही आंसर होगा ए प्रयागराज। प्रयागराज में कुंभ मेले का आयोजन होता है। ओके, और यहाँ पर ध्यान रखना है कि कुंभ मेले छः वर्ष और बारह वर्ष पर आयोजित होता है। बारह वर्ष पर महाकुंभ लगता है और छः वर्ष पर, प्रत्येक छः वर्ष पर अर्ध कुंभ लगता है। इस प्रकार जो प्रयागराज है या प्रयागराज जनपद है वह धार्मिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? Option A Varanasi, option B Lucknow, option C Prayagraj and option D Agra. इसका सही आंसर होगा ए वाराणसी में स्थित है। अगला प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी नामक नगर की स्थापना किस मुगल शासक ने की? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan and option D Aurangzeb. इसका सही आंसर होगा ए अकबर के अकबर ने फतेहपुर सीकरी नामक नगर की स्थापना आगरा के पास किया मुगल बादशाह अकबर ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ स्थित है? Option A Fatehpur Sikri, option B Lalitpur, option C Chitrakoot and option D Prayagraj. इसका सही आंसर होगा ए फतेहपुर सीकरी में संत शेख सलीम चिश्ती का मकबरा स्थित है। और ये ध्यान रखिएगा आप लोग कि शेख सलीम चिश्ती मुगल बादशाह अकबर के समकालीन थे और शेख सलीम चिश्ती के कुटिया में ही मुगल बादशाह अकबर के पुत्र जहांगीर का जन्म हुआ। इसीलिए बचपन का नाम, जहांगीर के बचपन का नाम सलीम रखा गया, यानी अकबर ने सलीम रखा इन्हीं शेख सलीम चिश्ती के नाम पर। ओके, और अकबर अपने पुत्र जहांगीर को शेखो बाबा के नाम से, यानी प्रेम से उसे शेखो बाबा कहता था।
अगला प्रश्न है, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। Option A Prayagraj, option B Varanasi, option C Jaunpur and option D Pratapgarh. इसका सही आंसर होगा ए प्रयागराज। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। अगला प्रश्न है, राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए मेरठ में, option B Prayagraj, option C Jhansi and option D Banda. इसका सही आंसर होगा ए मेरठ में स्थित है। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि मेरठ से ही 10 मई अठारह का विद्रोह प्रारंभ हुआ था, यानी मेरठ छावनी से सैनिकों द्वारा प्रारंभ किया गया था। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय भी मेरठ में है। अगला प्रश्न है, मेढक मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? Option A Lakhimpur Kheri, option B Mathura, option C Kanpur, option D Lucknow. इसका सही आंसर होगा ए लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है, नैमिषारण्य तीर्थ स्थल किस जनपद में स्थित है? एग्जाम में कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। Option A Sitapur, option B Mahoba, option C Unnao and option D Moradabad. इसका सही आंसर होगा ए सीतापुर। अगला प्रश्न है, इतिहासकार बदायूनी का मकबरा कहाँ स्थित है? Option A Badaun, option B Etawah, option C Gonda and option D Chitrakoot. इसका सही आंसर होगा ए बदायूं में। अगला प्रश्न है, जैन तीर्थंकर शांतिनाथ का मंदिर किस जनपद में स्थित है? Option A Lalitpur, option B Mahoba, option C Etawah and option D Gonda. इसका सही आंसर होगा ललितपुर। अगला प्रश्न है, वृंदावन शोध संस्थान की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ अड़सठ में, ऑप्शन बी 1970 में, ऑप्शन सी 1975 में एंड ऑप्शन डी 1980 में। इसका सही आंसर होगा ए उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, लखनऊ में कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए 1911 में, ऑप्शन बी 1920 में, ऑप्शन सी 1950 में एंड ऑप्शन डी 1856 में। इसका सही आंसर होगा ए 1911 में लखनऊ में कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना हुई थी। ओके, तो यह इस सेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आप लोग इन प्रश्नों को अच्छे से देखिएगा। फिर हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मिलते हैं अगले भाग में।